हेलो, मैं प्रमेंद्र आप सबका स्वागत करता हूं लर्न विद Pramendra Rawat में। इस सेशन में हम सॉल्व करेंगे मैथ्स का प्रैक्टिस सेट 24। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। क्वेश्चन है पाँच सौ पच्चीस, सॉरी, पाँच हज़ार पाँच सौ पच्चीस भागा सत्रह बराबर रूट क्वेश्चन मार्क की जगह हमने ले लिया हमने एक्स, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हमें ज्ञात करनी है। अगर हम इसमें सत्रह का भाग देंगे तो कितना आएगा, सत्रह तिया इक्यावन, यहाँ बचेगा आपका चार और यहाँ बचेगा दो, तो सत्रह दूना चौंतीस, चौंतीस बचा, इसमें आठ बचा और यहाँ बचा पाँच, तो अब बचा आपके पास लास्ट में पिचासी, सत्रह पंजे पिचासी बराबर होगा रूट एक्स। अब जैसे ही हम इस-, इसका रूट हटाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा स्क्वायर, 325 का स्क्वायर बराबर एक्स, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर करने पर जैसे ही हम स्क्वायर करेंगे तो इसका रूट हट जाएगा, ठीक है। तो इसका स्क्वायर हमें अब ज्ञात करना है, वही हमारा सॉल्यूशन होगा। तो 325 का स्क्वायर निकालना तो आसान होगा नहीं, तो इसको क्या करते हैं, गुणा करते हैं। पाँच पंजे पच्चीस, पाँच दूना दस और दो बारह, पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, दो पंजे दस, दो दूनी चार और एक पाँच, दो तिया छः, तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः एक सात, तीन तिया नौ, यहाँ आया पाँच, यहाँ आया दो, पाँच और पाँच दस और छः सोलह, सात, सात और छः तेरह और एक चौदह और एक पंद्रह, यहाँ आएगा आपका दस। तो ये आपका सही उत्तर होगा एक लाख पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, चलिए सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। सबसे छोटी भिन्न आपको ज्ञात करनी है, ठीक है। तो इसको निकालने का तरीका क्या होता है, आप भाग भी कर सकते हैं, ठीक है। सात में भाग दीजिए नौ का, तो नौ से अगर सात में भाग देंगे तो कितना आएगा, नौ भागा सात, भाग तो जाएगा नहीं, आएगा जीरो, नौ सत्तर तिरसठ, तो पॉइंट सात आया, इसका मान आया पॉइंट सात। उसके बाद इसका मान आपके पास आया पॉइंट सात। इसके बाद चार का पाँच का भाग अगर इसमें देंगे, चार में देंगे पाँच का भाग, तो पाँच अट्ठा चालीस, यहाँ पे आएगा पॉइंट आठ। इसके बाद इसमें भी भाग देंगे तो यहाँ पे आएगा सात अट्ठा छप्पन, फिर बचेगा चार, सात पंजे पैंतीस, तो आठ पॉइंट आठ पाँच। उसके बाद तेरह में आप तेरह का भाग नौ में दोगे तो यहाँ पे आएगा आपका यहाँ पे आपका आएगा तेरह सत्ता इक्यानवे, तेरह छक्का अठहत्तर, तो ये छः आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे सात है, यहाँ पे आठ है, यहाँ पे आठ है और यहाँ पे पॉइंट छः है। तो सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी? Option number D. Next question है, चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। 525 में इसका कितना प्रतिशत जोड़ा जाए कि 735 प्राप्त हो? मान लो x प्रतिशत जोड़ा जाए, कितना प्रतिशत जोड़ा जाए? X। तो 525 में जोड़ा जाता है प्लस 525 का ही, किसका? 525 का ही, 525 का x प्रतिशत जोड़ने पर क्या आता है? 735, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे, 525 आएगा उधर, 525 गुणा एक्स, एक्स प्रतिशत का मतलब बट्टे सौ बराबर 735। ये वाला जो 525 था ये जाएगा दूसरी साइड, माइनस 525 माइनस 525। इसमें से अगर इसको माइनस करेंगे तो यहाँ पे आएगा पाँच में से पाँच गया ज़ीरो, यहाँ बचेगा एक, यहाँ बचेगा सात में से पाँच गया दो, दो सौ दस। अब आगे सॉल्व करेंगे तो x बराबर आपका होगा 210 गुणा ये, ये जो 525 है ये तो जाएगा आपका भाग में, और जो ये 100 है ये जाएगा आपका गुणा में। 25 से कटेगा 100 चार बार, 25 से ये कटेगा दो बार, 25 दूना पचास और 25 से कम 25, 21 से 21 कट गया एक बार, तो यहाँ पे आपका आ गया 10 और यहाँ है आपका 4, तो x बराबर क्या आएगा 40 प्रतिशत, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कई बार मैं आपको बता चुका हूँ, इसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। जब भी हम किलोमीटर पर हावर से मीटर पर सेकंड में जाते हैं तो हम गुणा करते हैं पाँच बटे अट्ठारह से, तो इसको हम गुणा करेंगे तिरसठ को पाँच बटे अट्ठारह से, नौ से कटेगा सात बार, नौ सौ तिरसठ, नौ से कटेगा दो बार, तो ये होगा आपका पैंतीस बटे दो, और पैंतीस बटे दो का मतलब होता है साढ़े सत्रह, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न आपके सामने है, एक कैंटीन में एक कैंटीन को प्रतिदिन चौदह दर्जन अंडों की आवश्यकता होती है, तो बताओ सात सप्ताह में कितने अंडों की आवश्यकता होगी। तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक दर्जन बराबर होता है, एक दर्जन बराबर होता है बारह, तो एक दर्जन में कितने अंडे आएंगे? बारह अंडे। कितने आएंगे? बारह अंडे। हमारे पास कितने दर्जन है? चौदह, तो चौदह दर्जन में अंडे आएंगे बारह गुणा चौदह अंडे, ठीक है।
अब एक दिन में कित, कितने, सॉरी, एक सप्ताह में, एक सप्ताह में कितने दिन होते हैं? एक सप्ताह बराबर सात दिन। हमारे पास टोटल कितने सप्ताह हैं? सात सप्ताह बराबर, सात सप्ताह बराबर सात गुणा सात दिन। अब आगे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो एक दिन के लिए कितने अंडे हैं? एक दिन के लिए, एक दिन के लिए अंडे कितने हैं टोटल? बारह गुणा चौदह, ठीक है। अब इसने बोला है कि उन सात हफ्ते के लिए, सात, सात सप्ताह के लिए, तो सात सप्ताह में कितने दिन होते हैं? उनपचास दिन, सात सत्ता उनपचास, उनपचास दिन के लिए, दिन के लिए अंडे होंगे, कितने अंडे होंगे? बराबर होंगे बारह गुणा चौदह गुणा उनपचास। आप राइटिंग पे मत जाइएगा, आप क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। राइटिंग मेरी इतनी अच्छी है नहीं। तो इन सबको गुणा करेंगे तो कितना आएगा? बारह से पहले उनपचास को गुणा करते हैं, बारह नम्मा एक सौ आठ हासिल दस, बारह चौको अड़तालीस और दस अट्ठावन। अब गुणा करेंगे इसको चौदह से, चौदह अट्ठा एक सौ बारह, चौदह अट्ठा एक सौ बारह और ग्यारह कितना होगा? चौदह अट्ठा एक सौ बारह और ग्यारह एक सौ तेईस, हासिल लगा बारह, चौदह पंजे सत्तर, सत्तर और बारह बयासी। तो ऑप्शन नंबर कौन से ऑप्शन नंबर में है? ऑप्शन नंबर बी में है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर। एक व्यक्ति आठ प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष के लिए कुछ रुपए उधार लिए, ठीक है। उसने ब्याज के रूप में सात हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये चुकाए, तो उसने कुल कितने रुपए चुकाए? ब्याज उसने कितना दिया? सात हज़ार तीन सौ चौरासी रुपये। हमें यहाँ पे मूलधन ज्ञात करना होगा पहले, ठीक है। हमारे पास क्या क्या दे रखा है? एस आई हमारे पास सिंपल इंटरेस्ट या साधारण ब्याज हमें दे रखा है सात हज़ार तीन सौ चौरासी, ठीक है। आर की वैल्यू हमें दे रखी है आठ प्रतिशत, समय आपके पास है आपका टी बराबर आपका है चार, और पी की वैल्यू हमें पहले ज्ञात करनी होगी, ठीक है। तो एस आई बराबर होता है, साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ। मूलधन आपका है सात हज़ार तीन सौ चौरासी बराबर पी का मान हमें ज्ञात करना है गुणा आर की वैल्यू कितनी है आठ गुणा समय कितना है चार बटे सौ। तो आपके पास जो मूलधन आएगा, अब इसको पक्षांतर कर दीजिए, ठीक है। सात तीन आठ चार, ये जो गुणा में है ये हाँ, इनको अगर हम दूसरी साइड लेके जाएंगे तो ये होंगे भाग में आठ गुणा चार, और जो सौ बट्टे में था ये जाएगा गुणा में, बराबर आपका आएगा पी। अब इसको सॉल्व करेंगे तो चार से कटेगा ये एक बार, चार से कटेगा आठ बार, चार से कटेगा चार बार, चार से कटेगा छः बार। फिर आठ से अगर काटते हैं तो आठ से कटेगा ये आठ दूना सोलह, आठ, आठ से तो ये कट ही नहीं रहा, ये पूरा पूरा कट ही नहीं रहा आठ से, ठीक है।
आठ दूना सोलह, आठ तिया चौबीस, उसके बाद तो ये कट ही नहीं रहा। चलिए दोबारा देखते हैं, कहीं पे कहीं पे कुछ गलत हो गया होगा, ठीक है। एक बार दोबारा देखते हैं। एस आई का मान हमारे पास था, एस आई बराबर होता है P into R into T upon hundred. S I का मान था सात हज़ार तीन सौ चौरासी बराबर पी इंटू आर कितना है आठ, समय कितना है चार बटे सौ। अब इनको पक्षांतर करते हैं, सात हज़ार तीन सौ चौरासी यहाँ जाएगा गुणा में सौ, बट्टे में आएगा आठ गुणा चार बराबर होगा आपका पी। चार से कटेगा चार एकम चार, चार अठा बत्तीस, चार चौको सोलह, चार छक्का चौबीस। अब चार से ये कटेगा पच्चीस बार, चार से ये कटेगा दो बार और दो से ये कटेगा दो नंबर अठारह, दो दूना चार और दो तिया छः। तो यहाँ पे आपका आएगा नौ सौ तेईस गुणा पच्चीस बराबर पी। तो पच्चीस तिया पिचहत्तर, पच्चीस दूना पचास और सात सत्तावन, पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस और दो सौ पच्चीस प्लस पाँच कितना होगा दो सौ तीस। तो इतना आपका क्या आ गया मूलधन, ठीक है। तो आपको क्या पूछा है, कुल कितने रुपए चुकाए। आपको पूछा है मिश्रधन, मिश्रधन बराबर क्या होता है मूलधन, मूलधन धन ब्याज, ठीक है, ये होता है। तो मूलधन आपका आया है तेईस हज़ार, तेईस हज़ार पिचहत्तर और ब्याज आपका था सात हज़ार तीन सौ चौरासी। तो इन दोनों को अगर ऐड करेंगे तो तेईस हज़ार पिचहत्तर प्लस सात हज़ार तीन सौ चौरासी, तो ये आपका आएगा पाँच और चार नौ, आठ और सात पंद्रह, ये तीन और एक चार, सात और तीन दस और यहाँ आएगा तीन। तो तीस हज़ार चार सौ उनसठ जो है इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न आपके सामने है, इनमें से किसके गुणनखंड नहीं बनाए जा सकते, ठीक है। तो वो ये ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर ए, आप इसको खुद से सॉल्व करना, ठीक है। आपको ऑप्शन से एक एक के गुणनखंड ज्ञात करने होंगे। चलिए अगले प्रश्न की ओर। 400 आमों का क्रय मूल्य 320 आमों के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करो। ये वाला जो ऐसा ही क्वेश्चन एक आया था आपका उत्तराखंड में जो अभी पेपर हुआ था 28 मार्च को, 28 मार्च 2021 को, उसमें ऐसा क्वेश्चन आया था, लेकिन उस क्वेश्चन की लैंग्वेज गलत थी। तो ये वाला क्वेश्चन समझिए कैसे हम करते हैं। 400 आमों का जो क्रय मूल्य है वो बराबर होगा 320 आमों के विक्रय मूल्य के। तो 400 आमों का सीपी क्रय मूल्य बराबर होगा 320 आमों के एसपी के। अब इसको हम पक्षांतर करते हैं, सीपी अपॉन एसपी बराबर होगा 320 बटे चार सौ एक जीरो से एक जीरो कट गया, आठ से कटेगा चार बार, आठ से कटेगा पाँच बार, तो सी पी बटे एस पी का जो रेशियो आएगा वो आएगा चार बटे पाँच, ठीक है। तो लाभ बराबर क्या होगा, लाभ बराबर आपका होगा, एस पी बड़ा है और सी पी छोटा है तो लाभ कितने का होगा, इन दोनों का डिफरेंस कितना है एक, तो एक का आपका लाभ हुआ, ठीक है। अब लाभ प्रतिशत का फॉर्मूला क्या होता है, लाभ प्रतिशत का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका लाभ बटे क्रय मूल्य, क्रय मूल्य गुणा सौ। तो लाभ आपका है एक रुपये का और आपका क्रय मूल्य कितना है चार गुणा सौ, तो चार से सौ कटेगा पच्चीस बार, तो पच्चीस प्रतिशत का इसको क्या होगा, लाभ होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, चलिए सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। दस वर्ष पूर्व ए की माँ ए से चार गुना बड़ी थी, दस वर्ष बाद उसकी माँ ए से दो गुना बड़ी रहेगी। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। मान लो ए और उसकी माँ है, ठीक है, उसकी माँ है, ए की आयु मान लो दस, सॉरी एक्स, तो उसकी माँ की आयु क्या होगी, कितनी गुनी थी, चार गुनी बड़ी थी, चार एक्स होगी, ठीक है। अब यहाँ पे तीन कंडीशन है, पहली, दूसरी, पहली, दूसरी, दूसरी और यहाँ पे तीसरी। पहली कंडीशन में क्या होता है, पहली कंडीशन में, पहली कंडीशन दस वर्ष पहले की है, दस वर्ष, दस वर्ष पहले, दस वर्ष पहले की आयु ये है ए और उसकी माँ, ए की आयु एक्स थी, उसकी माँ की आयु चार एक्स थी, ठीक है। जो बर, ये वाली जो कंडीशन है दूसरी, इसमें वर्तमान वाली कंडीशन है, यहाँ पे जो है दस वर्ष पहले इतनी आयु थी, अगर हम दोनों की आयु में दस वर्ष ऐड कर दें तो ये इनकी क्या आएगी, ए और उसकी माँ, इनकी क्या आएगी एक्स प्लस दस, इसमें ऐड किया, ये हो गई ए की आयु, और एक्स सॉरी चार एक्स प्लस दस, चार एक्स प्लस दस, चार एक्स प्लस दस, ये आ गई उसकी माँ की आयु। और एक कंडीशन और है दस वर्ष बाद की, दस वर्ष, दस वर्ष बाद की कंडीशन भी है, दस वर्ष बाद ए और उसकी माँ, तो ए की आयु क्या है वर्तमान में इतनी है, दस वर्ष बाद क्या होगी, दस, दस वर्ष और ऐड हो जाएंगे तो क्या होगा, एक्स प्लस दस यहाँ पे था और दस ऐड और करेंगे तो कितना होगा बीस, और उसकी माँ की आयु क्या होगी चार एक्स प्लस बीस, ठीक है। तो ये हो गई दस वर्ष बाद की आयु। अब जब जो उनकी दस वर्ष के बाद की आयु थी वो उसमें क्या कंडीशन है, ए से दुगुनी बड़ी होगी, ठीक है, ए से दुगुनी बड़ी होगी उसकी माँ। तो इसको हम यहाँ पे लिखते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, एक्स प्लस बीस बराबर उनकी आयु बराबर तब होगी जब हम एक ही आयु को गुणा करेंगे दो से, ठीक है? उसकी माँ की आयु उससे दुगुनी होगी। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे तो दो से गुणा करेंगे दो एक्स प्लस यहाँ पे आएगा दो दूना चार चालीस बराबर यहाँ पे आएगा चार एक्स प्लस बीस। अब इसको हम पक्षांतर करते हैं, इस दो एक्स को यहाँ लेके आएँगे तो चार एक्स माइनस दो एक्स, इस बीस को वहाँ लेके जाएँगे तो चालीस माइनस बीस, यहाँ आपका बचेगा बीस, चालीस में से बीस गया बीस, यहाँ आपका बचेगा दो एक्स, तो दो एक्स बराबर आपका है, दो एक्स बराबर आपका है बीस, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी बीस बटे दो मतलब दस, ठीक है। अब इसने पूछा क्या है, वर्तमान आयु पूछी है, तो वर्तमान आयु ये रही दोनों की, तो एक्स की वैल्यू कितनी है, एक्स बराबर आपका आया था दस, तो एक्स की जगह में हम लिखेंगे दस। इसने क्या पूछा है, एक की वर्तमान आयु पूछी है, तो दस प्लस दस बराबर कितना होगा बीस, बीस वर्ष होगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, चौबीस आदमी एक काम को चालीस दिन में पूरा करते हैं, तो उसी काम को बत्तीस दिन में पूरा करने के लिए कितने आदमियों की आवश्यकता होगी। तो फॉर्मूला मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, एम वन चौबीस गुणा डी वन चालीस बराबर एम टू कितना हो है बत्तीस, और डी टू हमें निकालना है, ठीक है। इसको पक्षांतर करेंगे तो ये होगा डी टू बराबर चौबीस गुणा चालीस बटे बत्तीस, आठ से कटेगा पाँच बार, आठ से कटेगा चार बार, चार से चौबीस कटेगा छः बार, तो ये होगा आपका पाँच गुणा छः बराबर तीस, तीस बराबर डी टू, तो डी टू की वैल्यू कितनी आएगी तीस, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न आपका है, चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। एक वृत्त की परिधि चौवालीस मीटर है, इसके चौथे हिस्से का क्षेत्रफल क्या होगा। वृत्त की परिधि, वृत्त की, वृत्त की परिधि बराबर, परिधि बराबर है चौवालीस मीटर, तो वृत्त की परिधि होती क्या है टू पाई आर बराबर चौवालीस, दो गुणा बाईस बटे सात गुणा आर बराबर चौवालीस, आर की वैल्यू क्या होगी चौवालीस। ये सारे अगर हम दूसरी साइड लेके जाएंगे तो क्या होंगे उल्टे, सात बटे दो गुणा बाईस, तो बाईस से कट गया चौवालीस दो बार, दो से कट गया दो एक बार, तो आर बराबर कितना आ गया सात, तो त्रिज्या कितनी आई सात। अब इसने क्षेत्रफल पूछा है, क्षेत्रफल क्या होता है वृत्त का, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, और आर की वैल्यू कितनी है सात, तो बाईस बटे सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात, यहाँ पे सात दो बार आएगा, ठीक है, बाईस गुणा सात गुणा सात, एक सात से एक सात कट गया तो कितना आया सात दूना चौदह, सात दूना चौदह और एक पंद्रह, एक सौ, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये, ये आएगा इसका क्षेत्रफल। लेकिन इसने क्या पूछा है, चौथे हिस्से का क्षेत्रफल पूछा है, तो ये तो पूरे हिस्से का क्षेत्रफल कितना है, एक हिस्से का क्षेत्रफल है आपका एक हिस्से का क्षेत्रफल है एक सौ चौवन, तो चौथे हिस्से का एक बटे चौ, एक बटे चार का क्षेत्रफल क्या होगा, एक सौ चौवन बटे चार, तो चार से ये कटेगा चार तिया बारह, चार से कटेगा तीन बार, यहाँ बचेगा तीन, चार, चार अठा बत्तीस और चार पंजी बीस, अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। कितना आएगा इसका क्षेत्रफल, अड़तीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। अगला प्रश्न आपके सामने है, इसके गुणनफल ज्ञात करो। गुणनफल ज्ञात करना है, ठीक है। चार बटे आठ को गुणा करना है सात बटे आठ गुणा चार बटे नौ, ठीक है। चार से आठ कटेगा दो बार, चार से आठ कटेगा दो बार, तो ऊपर तो आपका बच गया सात, नीचे आपका बच गया नौ चौको छत्तीस, तो सात बटे छत्तीस इसका सही उत्तर होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न आपका है, इस क्वेश्चन के लिए मैंने आपको बताया था जो रैखिक युग्म होते हैं, ये क्या है, रैखिक युग्म है, ठीक है। रैखिक युग्म में क्या होता है, ए प्लस बी बराबर कितना होता है, 180 डिग्री, ठीक है। इसने ए बी का मान निकालने के लिए पूछा है और ए माइनस बी का मान हमें कितना दे रखा है, 80 डिग्री। इन दोनों को अगर हम जोड़ते हैं तो बी से बी कट गया और यहाँ आएगा आपका टू ए बराबर, इन दोनों को ऐड करेंगे तो ये आएगा 260, ए बराबर आपका आएगा 260 बटे दो, दो से कटेगा एक बार, दो से कटेगा तीन बार और दो शून्य को शून्य, तो ए का मान आ गया आपका 130। तो 130 जिस ऑप्शन में होगा वो भी आपका आंसर हो सकता है, ठीक है। ए की वैल्यू अब समीकरण ए में रख दीजिए, ए प्लस बी बराबर था 180, ए का मान आया आपका 130 प्लस बी बराबर 180, तो बी की वैल्यू आपको आपकी आएगी 180 माइनस 130 बराबर 50 डिग्री, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न आपका है, उस लंबे से लंबे बांस की लंबाई ज्ञात की ज्ञात करें जो एक कमरे में रखा जा सकता है। अब देखिए इसको ध्यान से देखिए, कोई घन है, ठीक है, कोई आपके पास घन है, जैसे ये घन है। अब यहाँ पे आपको दे रखा है, ये घन आपके पास है, ये घन आपके पास है, ठीक है। इसमें आपको क्या क्या दे रखा है, एक तो आपको दे रखा है इसकी लंबाई ये वाली, इसकी चौड़ाई नौ और इसकी ऊंचाई आठ। तो जब भी आपके पास ऐसा पूछा हो बांस की लंबाई अगर ज्ञात करनी हो तो हम क्या करते हैं, यहाँ से यहाँ तक की दूरी ज्ञात करते हैं, ठीक है, इस कोने से और यहाँ तक के कोने की दूरी ज्ञात करते हैं और इसको हम क्या बोलते हैं, सॉरी ये घन नहीं है, घनाभ है, घनाभ का विकर्ण। तो घनाभ का विकर्ण बराबर होता है, घनाभ का विकर्ण का विकर्ण का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका root L square plus B square plus H square, ठीक है, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर। तो ये फॉर्मूला आप याद कर लीजिए, ठीक है।
जब भी आपको बांस की लंबाई या पाइप की लंबाई निकालने के लिए बोले घनाभ के अंदर, तो आपको उसका क्या निकालना होगा, विकर्ण, ठीक है। तो चलिए अब इसमें मान रखते हैं, इसमें अब वैल्यू रखते हैं। फॉर्मूला क्या था, विकर्ण बराबर था डायगोनल बराबर था root L square plus B square plus H square. तो एल कितना है बारह, बारह का स्क्वायर प्लस बी कितना है नौ, नौ का स्क्वायर प्लस एच कितना है आठ, आठ का स्क्वायर। तो ये होगा आपका एक सौ चौवालीस, बारह बारह की एक सौ चौवालीस प्लस नौ नौ इक्यासी प्लस आठ अठा चौंसठ। अब इन सबको ऐड करेंगे तो चार और एक पाँच और चार नौ, चार और आठ बारह और छः अट्ठारह को आठ, एक और एक दो, दो सौ उननब्बे। अब आपको अगर स्क्वायर याद होंगे तो दो सौ उननब्बे जो है वो किसका स्क्वायर होता है, सत्रह का। और इसका अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो कितना आएगा, सत्रह, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है साइन थीटा की आपको वैल्यू ज्ञात करनी है, ठीक है। तो वैल्यू आपको जब याद होगी आप तभी इसको इसका आंसर दे सकते हैं। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रूट तीन बटे दो। अगर आपको जो है थीटा की वैल्यूज याद नहीं है तो आप यहाँ से इनको याद कर सकते हैं, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसको कहीं पे नोट कर लीजिए और इन वैल्यूज़ को आप याद कर सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया है sine theta, sine sine zero का मान कितना है ज़ीरो, साइन तीस का मान कितना है एक बटे दो, साइन पैंतालीस का मान कितना है एक बटे रूट दो, साइन साठ का मान कितना कितना है रूट तीन बटे दो। तो चलिए आप इसको याद कर लीजिएगा। Signing out.